बार बार रास्ता बदलने से नहीं मिलती है कामयाबी। लक्ष्य बड़ा है तो धैर्य के साथ सही दिशा में आगे बढ़ें। जो लोग धैर्य से काम नहीं लेते हैं, उनकी परेशानियाँ बढ़ती हैं और वे किसी भी काम में सफलता हासिल नहीं कर पाते हैं। लक्ष्य पूरा करना चाहते हैं तो धैर्य होना बहुत ज़रूरी है। इस टॉपिक को समझने के लिए गौतम बुद्ध की एक प्रचलित कथा मैं आपको बताऊंगी, जिससे आपको इस टॉपिक को समझने में और भी आसानी हो जाएगी। उससे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। गौतम बुद्ध अपने शिष्यों के साथ एक जगह से दूसरी जगह भ्रमण करते रहते थे। इस दौरान वे आसपास होने वाली घटनाओं से भी जीवन में सुख शांति बनाए रखने के उपदेश देते थे। एक दिन वे अपने शिष्यों के साथ यात्रा कर रहे थे। रास्ते में एक खेत में बहुत सारे गड्ढे खुदे हुए थे। एक ही खेत में इतने सारे गड्ढे देखकर सभी शिष्य हैरान थे। किसी को भी ये समझ नहीं आ रहा था कि आखिर किसी ने एक साथ इतने गड्ढे क्यों खोदे हैं। शिष्यों ने गौतम बुद्ध से पूछा, यथागत कृपया बताएं, एक खेत में इतने सारे गड्ढों का क्या रहस्य है? गौतम बुद्ध ने कहा, इस खेत के मालिक ने पानी की खोज करते हुए इतने गड्ढे खोद दिए हैं। वह खो वह कुआं खोद रहा था, लेकिन उसमें धैर्य की कमी थी। थोड़ा सा गड्ढा खोदने पर पानी नहीं मिलता तो उसने दूसरा गड्ढा खोदना शुरू किया। दूसरे में पानी नहीं निकला तो तीसरा गड्ढा खोदा। इसी तरह उसने खेत में जगह जगह गड्ढे खोद दिए। अगर वह धैर्य के साथ एक ही जगह पर गड्ढा खोदता रहता तो उसे पानी जरूर मिलता। ये कहानी हमें बताती है, जिन लोगों में धैर्य की कमी होती है वे लोग हमेशा परेशान रहते हैं। जल्दबाजी में काम सुधारते नहीं बल्कि बिगाड़ देते हैं। इसलिए हमेशा धैर्य रखें। धैर्य से किया गया प्रत्येक काम हमें सफलता की ओर एक सीढ़ी और ले जाता है, तो धैर्य रखना चाहिए। Thanks for watching.